विपक्षी दलों का गठबंधन I.N.D.I.A एकजुट होने से पहले ही बिखर रहा है। एक तरफ एनसीपी चीफ शरद पवार ने प्रधानमंत्री Narendra Modi के साथ मंच साझा करके अपने तेवर दिखा दिए हैं, तो वहीं दूसरी तरफ तेलंगाना के मुख्यमंत्री और बीआरएस के अध्यक्ष केसी राव ने इस गठबंधन को बड़ा झटका दिया है। इसके अलावा इस गठबंधन का सच क्या है, अब Congress पार्टी के नेता अधीर रंजन चौधरी ने ये बड़ा खुलासा किया है। नमस्कार, स्वागत है आपका The News पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। तेलंगाना के मुख्यमंत्री केसी राव ने विपक्षी गठबंधन I.N.D.I.A को बड़ा झटका दिया है। उनका बड़ा बयान सामने आया है। केसी राव ने ये कहा है कि वो ना ही एनडीए के साथ हैं और ना ही वो I.N.D.I.A के साथ हैं। तो ये बड़ी बात उनकी तरफ से कही गई है। जाहिर तौर पर ये विपक्षी गठबंधन के लिए बहुत बड़ा झटका माना जा रहा है, क्योंकि एक तरफ लगातार Congress पार्टी से लेकर आम आदमी पार्टी और इसके अलावा चाहे बात टीएमसी की की जाए या फिर दूसरी पार्टियों की की जाए, लगातार एकजुट होने की कोशिश प्रधानमंत्री Narendra Modi के खिलाफ चल रही है। लेकिन इन सब के बीच अब तेलंगाना के मुख्यमंत्री केसी राव का इस गठबंधन को लेकर बहुत बड़ा बयान सामने आया है। उनसे जब ये पूछा गया कि क्या उनकी पार्टी इंडिया गठबंधन या एनडीए के साथ है, तो उन्होंने ये कहा है कि हम ना तो किसी के साथ हैं और ना ही किसी के साथ हम रहना चाहते हैं। हम अकेले नहीं हैं और हमारे दोस्त भी हैं। KCR ने पूछा कि ये न्यू इंडिया क्या है, वो 50 साल तक सत्ता में थे, कोई बदलाव नहीं हुआ। ये बड़ी बात, ये बड़ा हमला Congress पार्टी पर KCR की ओर से बोला गया है। तो बीआरएस के अध्यक्ष हैं KCR, तेलंगाना के मुख्यमंत्री हैं, लेकिन जिस तरीके से उनका ये बड़ा बयान सामने आया है, जाहिर तौर पर ये विपक्षी गठबंधन I.N.D.I.A के लिए बहुत बड़ा झटका माना जा रहा है, क्योंकि लगातार जो संसद में जो हंगामा चल रहा है, लगातार कोशिश ये है विपक्षी गठबंधन की कि ज्यादा से ज्यादा पार्टियों को अपने साथ जोड़ा जाए, ज्यादा से ज्यादा पार्टियां अगर साथ होंगी तो Modi को हराना मुमकिन होगा। और ये हम नहीं कह रहे हैं, बल्कि Congress पार्टी के ही नेता अधीर रंजन चौधरी ने इस गठबंधन को लेकर बड़ा खुलासा कर दिया है। दरअसल Congress पार्टी के नेता अधीर रंजन चौधरी ने एएनआई से बातचीत करते हुए ये कहा है कि Modi को हराना नामुमकिन है और विपक्षी गठबंधन I.N.D.I.A हमारी मजबूरी है, यानी मजबूरी में ये तमाम विपक्षी दल जो है एकजुट हुए हैं, ये अधीर रंजन चौधरी ने माना है। तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि ये मजबूरी में तैयार हुआ गठबंधन क्या Modi को हरा पाएगा? ये भी अधीर रंजन चौधरी मान रहे हैं कि फिलहाल जो Amit Shah और प्रधानमंत्री Narendra Modi की जोड़ी है उन्हें कोई एक पार्टी नहीं हरा सकती है। तो ऐसे में तमाम पार्टियां एकजुट हुई हैं और ये एकजुटता यानी ये गठबंधन I.N.D.I.A हमारी मजबूरी है, ये बड़ी बात उनकी तरफ से कही गई है। उन्होंने कहा कि राजनीति में तो मजबूरी जरूर होती है, ये भी अधीर रंजन चौधरी की तरफ से कहा गया है। अधीर रंजन चौधरी ने विपक्षी गठबंधन के इस हंगामे के बीच जो मणिपुर के मुद्दे को लेकर विपक्ष हंगामा कर रहा है, जो दिल्ली के अध्यादेश को लेकर विपक्ष हंगामा कर रहा है, इन सब के बीच एएनआई को इंटरव्यू दिया जिसमें उन्होंने ये कहा कि वो प्रधानमंत्री Narendra Modi का सम्मान करते हैं। उन्होंने ये भी कहा कि प्रधानमंत्री Narendra Modi को हराना मुश्किल है और राजनीतिक मजबूरी है I.N.D.I.A गठबंधन। साथ ही अधीर रंजन चौधरी ने यह भी कहा कि पूरे विपक्ष को ये लगा कि Modi और शाह जो पूरे देश में त्राही मचा चुके हैं, अकेले दम पर कोई भी पार्टी उन्हें रोक नहीं पाएगी, इसलिए सबको एकजुट होना जरूरी है। ये मजबूरी है और जरूर मजबूरी है, ये बड़ी बात उनकी तरफ से कही गई है। तो कुल मिलाकर विपक्षी दलों का ये गठबंधन जिसमें लगातार फूट देखने को मिल रही है, क्योंकि एक तरफ शरद पवार ने प्रधानमंत्री Narendra Modi के साथ पुणे में मंच साझा करके अपने तेवर दिखा दिए हैं। विपक्षी इस गठबंधन को बहुत बड़ा झटका जो है वो न सिर्फ महाराष्ट्र में बल्कि राष्ट्रीय स्तर पर भी शरद पवार ने दिया है। और उसके बाद अब बीआरएस का बयान आना, बीआरएस के जो अध्यक्ष हैं KCR, उनका बयान आना, जाहिर तौर पर ये और ज्यादा मुश्किलें जो हैं वो खड़गे, लालू प्रसाद यादव, सोनिया गांधी, इन तमाम नेताओं की बढ़ाने वाला है। क्योंकि फिलहाल अभी तक ये तय माना जा रहा था कि तेलंगाना के जो मुख्यमंत्री हैं, जो उनकी पार्टी है बीआरएस, वो दरअसल विपक्ष के पक्ष में है, लेकिन अब उन्होंने ये कह दिया है कि दरअसल वो किसी के साथ नहीं है। हालांकि उन्होंने संकेत ये भी दिया है कि हम अकेले नहीं हैं, हमारे दोस्त भी हैं। अब वो दोस्त कौन है, ये बड़ा सवाल कहीं ना कहीं खड़ा हो गया है। तो ऐसे में लगातार तेलंगाना के मुख्यमंत्री KCR के तेवर देखने को मिल रहे हैं। तो एक तरफ ये दो बड़ी खबरें जहां अधीर रंजन चौधरी ने इस गठबंधन को मजबूरी बताकर कहीं ना कहीं I N D I A गठबंधन की पोल खोलकर रख दी है, वहीं साफ तौर पर बीआरएस अध्यक्ष ने यह कह दिया है कि वो इंडिया के साथ नहीं है। वहीं आपको ये बताते हैं कि कर्नाटक से भी बड़ी खबर सामने आ रही है। कर्नाटक में गुंडागर्दी कहीं ना कहीं Congress पार्टी की देखने को मिल रही है। जिस तरीके से कर्नाटक में जो पंचायत राज मंत्री हैं priyank kharge, यानी मल्लिकार्जुन खड़गे के वो बेटे हैं, और उनको एक कार्यक्रम में नहीं बुलाया गया, पंचायत कार्यक्रम था वो कर्नाटक में, जिसके चलते दो अधिकारियों को सस्पेंड कर दिया गया है। तो ये गुंडागर्दी जो है वो भी देखने को मिल रही है कि किस तरीके से एक पंचायत कार्यक्रम था और उसमें ग्रामीण विकास पंचायत राज मंत्री priyank kharge को नहीं बुलाया गया, जिसके चलते दो अधिकारियों को सस्पेंड कर दिया गया। इंडिया टुडे की खबर के मुताबिक मूडबिद्री तालुक पंचायत के कार्यकारी अधिकारी दयावती और इंद्रुवेल ग्राम पंचायत के पंचायत विकास अधिकारी खथम्पा को प्रोटोकॉल का उल्लंघन करने के आरोप में निलंबित किया गया है और नए इरुवेल पंचायत भवन के उद्घाटन के निमंत्रण पत्र पर मंत्री खड़गे का नाम नहीं था, जिसके चलते priyank kharge को एक कार्यक्रम में बुलाया नहीं गया और दो अधिकारियों को सस्पेंड कर दिया गया, उन्हें निलंबित कर दिया गया। तो ये भी बड़ी खबर जो है वो कर्नाटक से सामने आई है। तो कुल मिलाकर एक तरफ विपक्षी गठबंधन I N D I A मजबूत करने की कोशिश खुद को कर रहा है ताकि संसद से लेकर तमाम देश में प्रधानमंत्री Narendra Modi और सरकार के मुद्दों पर उन्हें घेरा जा सके, लेकिन ऐसा लग रहा है कि ये विपक्ष का गठबंधन जो कि मजबूरी में बना है, ये अधीर रंजन चौधरी ने खुलासा किया है, अब कहीं ना कहीं ये एकजुट होने से पहले ही टूट रहा है, बिखर रहा है और हो सकता है कि आने वाले वक्त में जब चुनाव हो तो इससे पहले इस गठबंधन में गिनी चुनी पार्टियां ही नजर आएं। तो फिलहाल इस गठबंधन पर निगाहें हैं, लेकिन कहीं ना कहीं गठबंधन को लेकर अब उन्हीं की पार्टी के एक बड़े नेता अधीर रंजन चौधरी ने एएनआई को दिए गए इंटरव्यू में इस गठबंधन की पोल खोल कर रख दी है कि किस मजबूरी में ये विपक्ष इकट्ठा हुआ है। अब ये मजबूरी कितनी भारी कौन सी पार्टियों पर पड़ेगी कि आने वाले वक्त में देखना होगा। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले पर क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।